माने निया सद्धस्योंगं, मैं और थरेवे लक्षभा के सभी नगणिर्वाचित सद्धस्यों को बहुत बहुत बढ़ाई और सुब कामनाय देते। आप सभी यहां देश के मतदाताओं का विश्वास जितकार आए हैं। देश सेवा और जोन सेवा का यह सोभाग जो बहुत कम लोगों को मिलता है। मुझे पूरा विश्वास से आप राष्ट प्रथम की भापना के साथ अपना दाइत्तों निभाएंगे। एक सोचालिस क्रोर देश बासियों की अकांख्याओं की पूर्तिका मजधोम बनेंगे। मैं श्री ओम बिल्ला जी को लक्सभा के अध्धक की गोरोपुर्ण भुमिका के निर्भाहन के लिए सुप्ताम नहें देती। उनके पास सार्बोजनिक जीवन का बहुत ब्यापक अन्गोव है। मुझे विश्वा से कि वे लक्तांत्रिक परमपराओं को अपने पोशल से नहीं उच्चाई से देने में सफल होंगे। मानुनियों सद्धस्योगन, मैं आज कोटी-कोटी देश-पासियों की तरफ से भारत के चुनाओं आयोक का भी अभार व्यक्त करती हूँ। यह दुनिया का सबसे बड़ा चुनाओ था। करीब चोसोट क्रोर मतदाताओं ने उस्षा और अमंगे साथ अपना कोट अब्योनिवाया है। इस बार भी मोहिलाओं ने वड़ जर कर मतदान में हिस्षा लिया है। इस चुनाओं की बहुत सुखत तस्पिर जमुकस्मिर में भी सामने आये है। कस्मिर घती में गोटिंग के अनेक दोसों कों के रेकोर्ड तूटे हैं। बीते दोस चार दोसों को ने कस्मिर में हमने बौन्द और हर्ताल के बीच कोम मतोदान का दोर ही देखा था भारत के दुसमन इसको बॉशिक मन्चोपर जोमो कस्मिर की राय के रूप में दुस प्रचारित करते रहे लेकिन इस बार कस्मिर घटी ने देश और दुनिया में ऐसे हार तकत को करारा जबाब दिया है पहली बार इस लुक्षवा चुनाओं में घर पर जाकर भी मुद्दान कराया गया है मैं लुक्षवा चुनाओं से जुड़ी हार कर्मी को सरहना करती हूँ और अभिनांदन करती हूँ माननिय सद्दस्यगाँ दोसो चबीस दोहजार चबीस के लुक्षवा चुनाओं की चर्चा आज पूरी दुनिया में हो रही है दुनिया देख रही है कि भारत के लोगों में लगादार तीसरी बास तीर और स्वर्ष्ट बहुमत की सरकार बनाई छेद असक बात ऐसा हुआ है एसा समय में जो भारत के लोगों की अकांखाएं सर्बच अस्तर पर है लोगों ने मेरी सरकर पर लगतार तीसरी बार भरस आजाताया भारत के लोगों को ये पूर्ण विश्वासे की उनकी अकांखाएं सिर्फ मेरी सरकर ही पूरा कर सकती है इसलिए इसलिए दोहजार जब्यस का ये चुनाव नीती, नियत, निष्टा और निन्नोयों पर विश्वास का चुनाव रहा है मजबूत और निनायोक सरकार में विश्वास सुशासन, स्तिर्था और निरंतरता में विश्वास इमांदरी और करी मेहनोत में विश्वास सुरख्या और समुरुधी में विश्वास सरकार की गेरंटी और डेलिवरी पर विश्वास विक्षित भारत के संकल्प में विश्वास मेरी सरकार ने दोस बर्सों से सेवा और सुशासन का जो मिश्वास जनाया है यह उस पर मुहर है यह जनादेश है कि भारत की विक्षित बनाने का काम बिना रुके चलता रहे और भारत अपने लोख्यों की प्राप्ट करते माने निया सद्धश गॉन 28 लोख्यों कई माइनों में एक अितिहासी की लोख्यों है यह लोख्यों अमरुत काल के शुरुवाती बर्सों में गठीत हुई है यह लोख्यों देश के संभीधान को अपनाने के पचस्तरिवी बर्सों की भी साखी बनेगी मुझे विश्वा से कि इस लोखस्वा में जनकुलना के फोसलों का नवीन अध्धाय लिखा जाएगा आगामी सुत्रों में मेरी सरकार अपने इस कार्यकल का पहला बजेट पेश करने जा रहे ये बजेट सरकार की दूरगामी नितियों और फिचरिस्टिक भीज़न का एक प्रोभावी दोस्ताबेज होगा इस बजेट में बड़े अर्थिक और समाजिक निल्डोयों के साथ ही उनेक एतिहासी कदम भी देखने को मिलेंगे भारत के तेज विकास की जोन अकांखाओं का पूरा करने के लिए रीफर्म्स की गोति आप और तेज की जाएगी मेरी सरकार का मत है कि दुनिया भर में निवेशकों को आकर्षित करने के लिए राज्यों में सोस्त स्परधा है यही कॉम्पेटेटिव कॉपरेटिव फेडरलेजिम की सची स्पिरिट है राज्यों के विकास से देश का विकास इसी भवना के साथ हम आगे बढ़ते रहेंगे माने नियों सद्दस्यों गण रिफर्म परफर्म और ट्रांसफर्म के संकल्प ने आज भारत को दुनिया की सबसेत तेजी से बनने वाली अर्थवेवस्ता बना दिया दो सल में भारत एगारोय नमबर की अर्थवेवस्ता से उपर उठकर पांचवी नमबर पर पहुंचा है साल दो हजार एक उस से लेकर साल दो हजार चोबिस के विश भारत में औस तोन आठ परतिसोत की रप्तार से विकास किया है और ये ग्रत समान्यों समय में नहीं हुई है बीती बर्सों में हमने सो साल की सोब से बड़ी आपाद देखी बैसिक महामारी के कालखुंड और विशो के अलग-अलग पने में चल रही संगर्सों के बाब जुद भारत ने ये विकास दोर हासिल की है ये बीते दो साल के रीफंस और राष्ट्रो हित में के लिए ये फेशला के कारण संभव है आज भारत एकेले ही दुनिया की ग्रोथ में पंद्रो प्रतिसद का जगदान दे रही है आप मेरी सरकार भारत को विशो की तिसरी नंबर की एकोनोमी बनाने में जूती हुई इस लख्यों की प्राप्ति विक्षित भारत की नीव को भी मजबूत करने में के काम करेग मानोनिय सद्दशकर मेरी सरकार और्थ वेवस्ता के तीन उस्तम्व मेनुफ्रेक्चरिंग, सार्वीशेज और अग्रिकल्जर को बराबर मोहत्त दे रही है PLI स्किम्स और इज अब दुइंग बिजनेस से बड़े वेमाने पर नीवेश और वजगार के अवसर बढ़ रही है पारमपरिक सिक्टोस के साथ साथ सान्राइज सिक्टोस को भी मिशन मोड़ को बढ़ावा दिया जार आ है चाहे सेमिकोंडक्टर हो या सोलार हो चाहे इलेक्ट्रिक भेहिकल हो या इलेक्ट्रोनिस गूर्ज हो चाहे ग्रियन हाइड्रोजेन हो या बेटरीज हो चाहे एरक्राप केरियर्स हो या फाइटर जेट्स हो भारोत इन सबसेक्टोस में आपना बिश्तार कर रहा है लजिस्टिश्Ben्पोट्स को कम करने के लिए भी मेरी सरकार लगादार प्रयास कार रही है सरकार सारबी स्च्टोर को भी मजबूत करने में जूटे हैं आज आई टी से लेकर टुरिज्म टों हेल्थ से लेकर वेल्नेस टों हार सेक्टर में भारत लीडर बन रहा है और इसके इससे बड़ी संख्या में रोजगार और सो रोजगार के नई मोगे बन रहे है माननिय सद्धस्यगोन पिछले दोस बर्सों में मेरी सरकार द्वारा ग्रामिण और तो वेबस्ता के हार पहलू कर बहुत जोर दिया गया है गाउं में कृशी आधारीत उद्योगों, देरी और फिसेरीज आधारीत उद्योगों का बिश्तार किया जा रहा है इसमें भी सोहकरिता को प्रथमिक्ता दी गई है सरकार किसानों उत्पात संगों, एप्पियों और फ्यक्स जैसे सरकारी संगठोनों का एक बड़ा नेटवार बना रही है चोटे किसानों की बड़ी समच्चा भंडारों से जुड़े होती है इसलिए मेरी सरकार ने सोहकरिता क्छेत्रों में दुनिया की सबसे बड़ी भंडारों जोजनापोर काम कर शुरू कुछ कर चुपी किसान अपने छोटे खर्चे पूरे करने के लगी है इसके लिए पी-एम किसान सुनमन नीधी के तहट उन्हें तीन लाग बिस अजर करो रूपिया से ज़्यादा राशी दे चाची है मेरी सरकार के नई कार्योकाल के शुरूआत दिनों से ही किसानों को बीस अजर करो रूपिया से अधिक की राशी ट्रांस्पर्ट की जा चुकी है सरकार ने खरीब फोसलों के लिए एमेसपी में भी रेकोर्ड बुरुद्धी की है माननिय सद्धस्योगन आज का भारत अपनी बरतमन जो रुरूतों को ध्यान में रखते हुए अपनी किसी वेवस्ता में बदला कर रहा है हम ज्यादा से ज्यादा आत्मनिर्भर हो और ज्यादा से ज्यादा निर्यात से किसानों की आमदानी बढ़े इस सोच के साथ नितियां बनाई गई है निर्नों लिये गिये है जैसे भारत दल्हन और तिल्हन में दूसरे देशों को निर्भरता कोम करने के लिए देश के किसानों को हार सुमभब मौदद दे रहे हैं गलोबाल मार्केट में किस तरह के फूड प्रोड़क्ट की डिमांड जादा है इसके आधार को नहीं रणनी बनाई जा रही है आज काल और्गानिक उत्पादों को लेकर दुनिया में डिमांड तेजी से बढ़ रही है भारत के किसानों के पास इस डिमांड को पूरा करने के पूरा भर्पूर चमता है इसलिए सरकर प्राकुतिक खेती और इससे जुड़ी उत्पादों की सप्लाइचेन को सोशक्त कर र पर उनकी आई भी और बढ़ेगी है वानोनियों सदस्षकुल आज का भारत दुनिया की चुनोतियों बढ़ाने के लिए नहीं बलकि दुनिया को समाधान देने के लिए मना जाता है विश्यो बंधु के तोर पर भारत ने उनेक बोईशिक समस्षाओं के समाधान को ले कर पहल की है जलबाई परिवत्तन से लेकर खज्डो सुरख्या तोक पोसंड से लेकर सस्टेनेबल एगरिकल जर तोक हम उनेक समाधान दे रहे हमारे मोटे आनाज श्रीयोंनों की पहुंच सुपर फूड के तोर पर दुनिया के कोने-कोने में हो इसके लिए भी अभियान चल रहा है भारत की पहल पर पूरी दुनिया ने बोर्स 2023 में इंटरनेशनल मिलेट सियार मनाया है अपने देखा है हाल ही में पूरी दुनिया ने अंतराश्ट्य जोग दिबस भी मनाया है भारत की इस मोहान परमपरा की प्रतिष्टा बिश्व में लगादार बढ़ रही है योग और आयूस को बढ़ावा देका भारत एक सोस्त बिश्व की निर्माण में मदद कर रही है मेरी सरकार ने रेनेबल इनर्जी की चमता भी कई गुणा बढ़ाई है हम जो लबायू से जुड़े लख्षों को निर्धारी समय से पहले प्राप्ट करने की दिखा रहा है नेटजीरो के लिए आज भारत के प्रयास कई दूसरे देशों को प्रेरिद कर रही है इंटरनेशला सोलार अलाइंस जैसे पहल पर आज रेकोर्ड संक्या में दुनिया के देश हमारी साथ जुड़े है मानने या सदस्योगन आने वाला समय ग्रीन एरा यानी हरित यूग का है मेरी सोरकर इसके लिए भी हार जोरूरत जोरूरी कदम उठा रही है हम हरीत उद्योगों पर निवेस बढ़ा रहे हैं जिससे ग्रीन जोब्स भी बढ़े हैं ग्रीन एनर्जी हो या फिर ग्रीन मोबिलिटी हार मोर्चे पर हम बड़े लख्षों के साथ काम कर रहे हैं। मेरी सरकार अपने सेहरों को दुनिया के बेहतरीन लीभिंग स्पेस बनाने के लिए भी प्रतिबद है। प्रदुस्वन से मुक्त, साप सुत्रे और सुविधा युक्त सहरों में रहना भारत के नागरीकों का हक है। विशेश रुप से छटी सहरे और कुस्वे में बिते दोस बर्सों से अभूत पूर्बर निवेश किया गया है। भारत में आज दुनिया का तिसरे सबसे बड़ा डोमेस्टिक अभियसन वार्केट है। अफ्रिल 2014 से चोदा में भारत में सिर्फ 209 एयर लाइन रूट्स थे। अफ्रिल 2014 में इनकी संख्या बढ़कर 405 हो गया है। हावाय जात्रा में हो रहे इस विस्तर का सीधा लाप टीयाट्टू, टीयाट्री सेहरों को हो रहा है। दोस बर्सों में देश के एकी सहरों तोक मेट्रो सुबिधाएं पहूंची है। बंदे मेट्रों जैसे कि जो जनाएपर काम चल रही है। भारत का पाबलिक ट्रांसपोर्ट दुनिया में बेहत्रीन हो इस लख्यों के साथ मेरी स्वर्कार काम कर रही है माननिय सद्धस्योगन मेरा स्वर्कार इन आधुनिक मापदोंड को काम कर रही है जिससे भारत विक्षित देश के समने बराबरी से खड़े हो सके इन्फ्रास्ट्रक्टर का विकास इस दिशा में बदलते भारत की नई तस्पिर के रूप में उभारा है मेरी सरकाने दोस बर्सों में पी-एम ग्रामियो सड़क जोजोना के तहत गाउंड में तीन लाक असी हज़र किलोमेटर से ज़्यादा सड़के बनाए आज भारत में नेशनाल हाई वेज और एक्स्प्रेस वेज का जाल बीच रहा है नेशनाल हाई वेज बनाने की गती में भी दोगोनी से अधिक की बुरुधी हुई है और बनावदाद बाद मुंबेई के बीच हाई स्प्रीड रेल एको सिस्टम का निर्मान कारियों भी तेजी से आगे बढ़ रहे है मेरी सरकार ने उत्तर दक्षिन और पूर्वी भारत के बुलेट ट्रेन कोरिडर्स के लिए फिजिबिलिटी स्टाडीच शुरू करने का फैसला किया है पहली बार देश में अंतध्यसियों जोलमार्गों की विकास पर इतने ब्यापक रूप से काम शुरू हुआ है इसका बड़ा लाप नो तिस्ट को होगा मेरी सुर्कार ने नो तिस्ट के विकास के लिए दस बश्चों में आबंतोन में चार गुना से अधिक की बुरुधी की है सरकार इस चेत्रों को आक्टिट पॉलिशी के तहट स्ट्रेजी के ट्वेज बनाने के लिए काम कर रही है नो तिस्ट में हार तरह की कोनेक्टिबिटी का बढ़ाया जा रहा है सिख्या, सास्त, परियोटन, रजगार हार खेत्रों में विकास कारियों को आगे बढ़ाया जा रहा है असम में 37,000 क्रोर रूपिया की लागात से सेमी कंडुक्टर प्लांट बनाया जा रहा है यानि नो तिस्ट मेड इन इंडिया चिप्स को भी सेंटर होने वाला है मेरी सरकार नो तिस्ट में 27,000 के लिए निरंत और काम कर रही है पिछले इस दोस बर्सों में उनेक पुराने विबादों को हल किया गया उनेक ओहम समझोते हुई है नो तिस्ट में 27 खेत्रों में तेज विकास करके चरणबोत तरीके से अपस्वा हाटाने का काम भी जारी है देश के हार खेत्रों में विकास के ए नहीं आया हारोज के भविश्यों का उद्गस कर रही है देश की नारीशक्ती लंबे समोई तक लोगसभा और विधानसभा में अधीक भगिदरी की मांग कर रही थे आप उनके पास नारीशक्ती बंदन ओधिनियम की ताकत है सरकार की जोजोनाग की वज़ा से पिछले एक दसक में मोहिलाओं का आर्थिक सामर्थ बढ़ा है आप जानते हैं कि बिते दोस बर्सों में बने चार क्रोर पियम आवास में से ज़्यदादर मोहिलाओं के नाम ही आवंटीत हुई है आप तिसरी कार्यकाल के शुरुआत में ही सरकार ने तीन क्रोर नई घर बनाने की सिकृति दीर दी है इन में से भी अधिक तर घर मोहिलाओं के नाम पर ही आवंटीत होंगे बिते दोस बर्सों में दोस क्रोर मोहिलाओं से जुड़े हैं मेरी सरकार ने तीन क्रोर मोहिलाओं को लख्विदी दी बनाने के लिए ब्यापक अभिजान चलाये इसके लिए सेल्फव गुरुप्स को आर्थिक मदद भी बढ़ाई जा रही है सरकार का प्रयासे की मोहिलाओं का पोसल बढ़े कमाई के साधन बढ़े और उनका सौनमान भी बढ़े नमन ड्रोन दिदी योजोना इस लख्व की पूर्थि में स्वायक बन रही है इस योजोना के तहट हाजारों सेल्फव गुरुप्स की मोहिलाओं को ड्रोन दिये जा रही है ड्रोन पाइलोट बनने की ट्रेनिंग भी दी जा रही है मेरी सरकार ने हाली में कृशी खेती सकी कार्योप्रम भी शुरू किया है इसके तहट अभी तक सेल्फव गुरुप्स की 30,000 मोहिलाओं को कृशी सकी के लुप में प्रमान पत्र दिये गये है कुरुशी सक्कियों को आधुनिक खेती की टेकनिक में प्रसिखन किया जा रहा है ताकि वे कुरुशी को और आधुनिक बनाने में किसानों की मदद कर सके माननिय सद्धसगा मेरी सरकर का ये भी प्रयासे की महिलाईं अधिक से अधिक बचद कर सके बेंक खातों में जोमाराशी पर बेटियों को ज़्यादा ब्याज देने वाला सुकन्य सम्रुदी जोजना की लोगप्रियता से हाम पुरिशी थे मुप्त राशन और सस्ते ग्या सिलिंडर की जोजना से मोहिलां को बहुत लाब हो रहा है आप मेरी सरकर बिजली का बिल जीरो करने और बिजली बेच का कमाई करने की जोजना भी लाई है पी-एम सुर्योग और मुप्त बिजली जोजना के तहट घर की छत पर सुलार पानेल लगाए जा रहे हैं इसके लिए मेरी सरकर परती परिवार ठातर हजार रुपया तक की मदद कर रही है इतने कम समय में एक रर से जादा परिवार इन जोजना में रेजिस्टार कर चुके हैं जीन घरों में सलार पानेल लग चुके हैं अब ओहां बिजली बिल जीरो हो गया है माननिय सदस्यगोन विक्षित भारत का निर्मान तो भी संभव है जो देश के गरीब जूबा नारिशक्ती और किसान सशक्त होंगे इसलिए मेरी सरकर की जोजना में सर्वच्च प्रात्मिक्ता इन ही चार संभव को दी जा रही है हमारी कसिस इन तो खार सरकरी जोजना का लाप पहुंचाने की है और यही सैच्चुरेशन को की आप्रच भी है जो भारत इस इच्छा सुक्ती के साथ काम कर रही है कि सरकरी जोजना से एक भी ब्योक्ती छूटे नहीं तो इसका लाप सोभी को होता है सरकर की जोजना एबंग सेच्चुरेशन अप्रोच के कारण ही दोच बर्सों में 25 क्रोट भारतिय गरिवी से बाहर निकले इसमें अनुशुचित जाती पिछले बर्ग हर समाच हर छेत्र के परिबार है दस बर्सों में लास्ट माइल डेलिवेरी पर फोकोस ने इन वर्गों का जीवन बदल दिया है विशेशकर आदिबसी समाज में ये बदलाव और भी स्पोस्ट नजर आ रहा है 27.000 करोर रूपिया से अधिक की पिएम जन्मन जेसे जजना आज अती पिछले जनजातियों समोह के उत्षान का माध्धम बन रही है सरकार पिएम शुरोच पटल के माध्धम से बंचित बर्ग तक आजिविका के अपसरों को पहुंचाने के लिए सुलोब रोण भी उपलब करा रही है मेरी सरकार दिव्यांग्स भाईयों और बेहनों के लिए केफियाती और सोदेशी स्वहायक उपकरण बिक्सित कर रही है देश भर में प्रधान मंत्री दिव्याशा केंद्रों का भी बिस्तार किया जा रहा है बन्चितों की सेवा का ये संकुल्प की सच्चा समाजिक न्याय है माने निया सदच्छकन देश की श्रम शक्तिके संमान के लिए श्रमिक बंधूँं का कॉल्याण और सोशक्तिकरण मेरी सरकार की प्राप्तिंकता है मेरी सरकर स्रमिकों के लिए सामाजिक सुरुख्य जोजनाओं को एकिक्रित कर रही है डिजिटाल इंडिया तोठा डागोरों के नेट्वार का उपयोग करके दुर्गोटना और जिवनविमा के कभरेज को बढ़ाने का काम हो रहा है पी-एम स्वनीधी का बिश्तर किया जाएगा और ग्रामिनों और सेमी अर्बान खेत्रों के रेड़ी पट्री पले भाईयो बेहनों को भी इसके दाएरे में लाया जाएगा माने निया सद्दस्यकन बाबा साहेब डाक्तर भीमराव आमबेदकर का मानना था कि किसी भी समाज की प्रगती समाज के नीचले तपकी की प्रगती पर निर्भर करती है पिछले दोस बर्सों में राष्टर की उपलवधियों और विकास का आधार गरीब का ससक्ति करण रहा है मेरी सरकान ने पहली बार गरीब को ये एहसास करवाया कि सरकार उनकी सेवा में है कोरोना के कोठीन समय में सरकान ने अशिकरों लोगों को मुफ़त राषन देने के लिए पिएम गरीब को ये जोजना सुरू की इस जोजना का लाब उन परिबारों को भी मिल रहा है जो गरीबी से बाहर निकले हैं ताकि उनके कदम वापस पीछे ना जाए सच्च भारत अभीजन में भी गरीब के जीवन की गरीमा से लेकर उसके स्वास्तोतों का राष्टियों मोहत्तों का विशोज बनाया है पहली बार देश में क्रोरों गरीबों के लिए सोचालों बनाया गया है ये प्रियास हमें आसोस्त करते हैं कि देश आज महात्मा गांधी के आदोसों का सच्चे और्थों में अनुसरुन कर रहा है मेरी सरकर 55 क्रोर लाभात्यों को आयुस्मान भारोजोजोना के तहत मुप्त स्वास्तों सेवाएं भी अपलोव्ट करवा है देश में 25,000 जोनों सोदी केंद्रों को खोलने का काम भी तेजी से चल रहा है आप इस खेत्रों में सरकर एक और निनोई लेने जा रही है आप आयुस्मान भारोजोजोना के तहें मुप्त इलाज का लाभ सोत्तर बर्षों से अधिक उमर के सभी बुजूर्गों को भी मिलेगा माने निया सदस्यगों अक्सर विरोध परोग मानसिकता और संकिर्ण स्वार्थों के कारण लोकतंत्रों की मूल भवना का बहुत ओहित हुआ है इसका प्रभाब संक्सोद्य प्राणिपोर भी पढ़ता है और देश की विकास जात्रापोर भी पढ़ता है देश में कोई दोसों को तो अस्तिर सरकार के दोर में कई सरकार्या चाहते हुए भी ना रीफर्म कर पाए और ना ही आवस्यक निन्नों ले पाए भारत की जन्ता ने निन्नायक बनकार इस स्थिति को बदला है बीते दोस बर्सों में एसे अनेक रिफंस हुई है जिनका बहुत लाब देश को आज मिल रहा है जोब ये रिफंस के जा रहे थे तो भी इनका बीरोद किया गया था नोकरात मुक्ता फेसलेक की कोशिज की गई थी लेकिन ये सारे रिफंस समोई की कोशर्टी पर खरिशाबित हुई है दो सल पहले भारत के बेंकिंग सेक्टर को डूबने से बचाने के लिए सरकार ने बेंकिंग रिफंस किये IBCJC कानून बनाए आज इनी रिफंस के ने भारत के बेंकिंग सेक्टर को दुनिया के सबसे मुझबूत बेंकिंग सेक्टर में से एक बना लिया हमारे सार्बोजोनिक चेत्रों के बेंक आज मुझबूत और लाबदायोग है सार्बोजोनिक चेत्रों के बेंकों के लाब दो हज़ार तेईस चोबिस में एक दोस्मिक चार लाग क्रो रूपय को पार कर गया जो पिछले बरसों की तुलोना में 35% अधिक है हमारे बेंकों की मुझबूति उन्ही रूण अधार का बिस्तर करने और राष्टर के आर्थिक विकास में जोगदान करने के लिए सक्ष्यम बनाती है सरकरी बेंकों का NPA भी लगादार कोम हो रही है आज SPI रेकोर्स मुना फेपर है आज LIC पहले से कहीं अधिक मुझबूत है आज HAL भी देश की डिफेंस इंड़स्ट्री को ताकोत दे रहे है आज GST भारत की एकोनोमी को फर्मालाइज करने का ब्यापार कारवार को आसान बनाने का मज़्धम बना रहे है अफ्रेल मुहिने में पहली बार GST कोलेक्शन ने दोला क्रो रूपय का स्तोर पार्क कार गिया है इसे राज्यों की आर्तिक टाकोत भी बढ़ी है डिजिटाल इंडिया और डिजिटाल पेमेंट्स के प्रती भी आज पूरा विश्य आकर्सित हो रहे है माननिय सद्धस्यगा एक सोशक भारत के लिए हमारे स्वन्यों बनों में आदनिक्ता जोरूरी है जुद्धो की स्तीती में हम स्वर्वस रष्ट रहे इसके लिए सेनाव में रीफोर्म सी प्रक्रिया नीरन तर जारी रहनी चाहिए इसी सच के साथ मेरी सरकाने बीते दोस बर्सों में डिफेंस सेक्टर आने के कई महत्योपुणों को दोम उठाए ओड़नास फेक्तरिस के रीफोर्म से डिफेंस सेक्टर को बहुत लाव हुआ है चालिस से ओधिस और नास फेक्ट्रीज को साथ निगमों में संगोठित का नेक से उनकी च्छमता और दक्षता दोनों बढ़ी है एसे ही रिफॉंस के कारण भारत आज एक लाग प्रो रूपया से ओधिक की डिफेंस में भच्चरिंग कार रहा है पिछले एक दोसक में हमारे डिफेंस एक्सपोर्ट 18 गुना अठरा गुना अधिक होकार 21,000 प्रो रूपया तोक पहुंच चुका है फिलिपिन्स के तार साथ ब्रोमास मीजाइल का रख्च्चा सोधा डिफेंस एक्सपोर्ट के खेत्र में भारत की पहचान मुझबूत कर रहा है सरकार ने जुबाओं और उनके स्टार्ट आप्स को बढ़ावा देकर आत्मनिब्रो डिफेंस सक्टेर की मुझबूत नीब तेयार की है मेरी सरकार उत्तर प्रदेश और तमिल नाड़ो में दो डिफेंस परिडर्स भी बिक्सित कर रही है हम सबी के लिए एक खुचिकी बात है कि फिछले बर्स हमारी सर्ण जोरुरोतों की लगवग सत्तर प्रतिसत खरित भारत्यों उद्योगम से ही की गई है हमारी सेनाओं ने पांसो सेवधिक सर्ण साजों समान को विद्दसों में नहीं मंगाना तई किया है ये सोभी हतियार और उपकरोण आप सिर्थ भारत्यों कमपनियों से ही खरिद की जाएगी मेरी सरकार ने स्वनिकों के हितों को भी हमिशा प्रफ्थ मिक्ता दी है तभी चार दोसों के बाद वान रेक वान पेंस्वन को लागू किया गया इसके तहट आप तो एक लाग बीस अजर प्रो रूपिया दिये जा चुके हैं सोहीत स्वनिकों के स्वन्मान के लिए सरकार ने कुट्व्यपद के एक च्छोर पर नसिनाल वार मेमोरियाल के स्तापना भी की है ये प्रियास केबल बीर जुबानों के प्रती कुरुतों ग्यों राष्टों का नमन ही नहीं है बलकि राष्ट प्रोथम की अनवरोत प्रेवना का स्रोथ भी है मानुनिय सद्दस्योगों मेरी सरकार देश के हार जुबा को बड़े सोपने देखने और उन्हें साकर करने के लिए ज़रूरी माहुल बनाने में जूटी है बीते दोस बर्सों में ऐसे हार औभरोत को हटाया गया है जिसके कारण जुबाओं को परिसानित थी पहले अपने ही प्रमान पत्रों को आर्टेस्ट करने के लिए जुबाओं को भटकना पड़ता था आप जुबाओं सेल्फ आर्टेस्टर करने काके काम कर रहे हैं केंद्र सरकार की ग्रूब सी ग्रूब डी भृत्तियों से इंटर्विव को खतम किया गया है पहले जो बिद्धर थी सिर्फ भारतियों भासां में पढ़ाई करते थे उनके साथ अन्याई की जाती थी मेरी सरकार ने नई राष्टियों सिख्यानेती लागू कर इस अन्याई को दूर करने के लिए एकदम उठाए जुबां को अब भारतियों भासां में इंजिनेरिंग की पढ़ाई का बिकल भी मिला बिगर दस बस मुद्देश में साथ नई आई आई टी सोला ट्रिपूल आई टी साथ आई आई एम पंद्रा नई एम तिन सो पंद्रा मेडिकल कोलेज और 390 विश्व विद्दालय स्थापित किया गया है मेरी सरकार इन सोंस्थानों को और मोजबूत बना कर आबस्वक्ता के अनुसार इनकी सोंस्था को भी बढ़ाएंगे सरकार एक डिजिटाल विश्व विद्दालय बनाने की दिशा में भी काम कर रही है अटल टिंकेरिंग लेप्स स्टार्ट अप इंडिया और स्टांड अप इंडिया जैसे अभियान हमारी जुबाओं का सामोर्थ बढ़ा रहे हैं इनी प्रयासों से आज भारत दुनिया का तीसरा सोब से बढ़ा स्टार्ट अप इकोसिस्टम बन चुका है मानन ये सद्धस्योगों सरकार का ये निरंतर प्रयासे की देश के जुबाओं को आपनी प्रतिभा दिखाने का उचित अफसर मिले सरकारी भरती हो या फिर परिखाएं सुनिये सुनिये परिखाएं किसी भी कारण से इनमें रुकाबोट आए ये उचित नहीं है इनमें सुचिता और पारिदर्शता बहुत जोरूरी है हाली में कुछ परिखाएं में हुई पेपर लीक की गटाओं की निस्पोक जांच और दोसियों को कड़ी से कड़ी सजाद दिलान दिलवाने के लिए मेरी सरकार्पत्रिबद हमारे पहली भी इससे पहली भी हमने देखा है कि कोई राजों में पेपर लीक की घटनाएं होती रही है इस पर दलियर राजनीती से उपर उठकर देश ब्यापी ठोस उपाय करने की ज़रूरों थे संग्सद ने भी परिखा में होने बाली गोड़बोडियों के विरूद एक सक्त कानून बनाया है मेरी सरकार परिखारों से जुड़ी संस्ताओं उनके कामकाज के तरीके परिखा परिख्रिया सोभी में बड़ी सुधर करने की दिशा में काम कर रही है मानन या सदस्यगन मेरी सरकार ने जुबाओं की राष्टर निर्मन में भागी दरी और बढ़ाने के लिए मेरा जुबा भारत माय भारत अभिजान की शुरूआत भी की है इसमें आप तो देड करोर से अधिक जुबाओं का पुंजी करोन हो चुका है इस पहल से जुबाओं में नेत्रुत्तो कसल और सेवा भावना का विजारोपन होगा आज हमारी जुबाओं को खेलों में भी आगे बनने के नई अबस्वर मिल रहे हैं मेरी सरकर के प्रभावी प्रयासों का परिडाम है कि भारत के युबाओं खिलाडी वोईशिक मन्चों पर रेकोर्ड संख्या में मेडल्स जीत दहे हैं कुछी दिनों बाद पेडिस ओलिम्पिक्स में भी शुरू हने बाले जा रहे है ओलिम्पिक्स में देश का प्रतिनी धित्तो काने बाले हार खिलाडी पर हमें गर्फ है मैं उन्हें अपनी सुब कामनाई देती हैं इन उपलब्धियों को और आगे ले जाने के लिए भारतियों ओलिम्पिक्स संग 2036 ओलिम्पिक्स खेलोग की मेजवानी की टेयारी भी कर रही है माने नियों सदस्यगों जुलाई की पहली तारीक से देश में भारतियों न्याय संग ये ताभी लागू हो जाएगी अंग्रे जी राज में गुलामों को दोंड देने की मनसिक्ता थी दुरभग्यों से आजादी के उनेक दोसों को तो गुलामी के दोर की ये ही दोंड बेवस्ता चलती रही इसे बदलने की चर्चा उनेक दोसों को से की जा रही थी लेकिन ये सहस भी मेरी सोरका नहीं करने के दिखाए है आप दोंड़ के जगा न्याय को प्राथमिक्ता होगी जो हमारी संभिधान की भी भावना है इन नहीं कनुनों से न्याय प्रोक्रिया में तेजी आएगी आज जो बिदेश अलग-अलग छेत्रों में गुलामी की मानसिक्ता से मुक्त पा रहे हैं तो अब ये उस दिशा में बहुत बड़ा कदम है और ये हमारे स्वतंत्रता सिनानों की सच्चिस रधानजली भी है मेरा सरकार ने CAA कानून के तहट सरार्थियों को नागरिता देना शुरू कर दिया है इससे बोटवारे सपंडित पिडित अने परिबारों के लिए स्वनमान का जिबन जिना तई हुआ है जीन परिबारों को CAA के तहट नागरिकिता मिली है में उनके बेहतर भविश्चो की कामना करती हूँ मानेन्य सद्दस्यगोन मेरी सरकार भविश्चो निर्मान के प्रयासों के साथ ही भारत के संस्कूति के बोईभोग और विरासोत को फीर से स्तापित कर रही है हाल में नालंदा इन्वर्सिटी के भोव्यो केंपोस के रूप में इसमें एक नाया उध्धाय जुड़ा है नालंदा सिर्फ एक इन्वर्सिटी मत्रों नहीं थी वालकि ये बैसिक ज्यान केंद्रों के रूप में भारत के गोरोब सली अतित का प्रोमान थी मुझे विश्वा से कि नई नालंदा इन्वर्सिटी भारत को ग्लोबाल नोलेज होग बनाने में स्वहयोक सिध्ध होगी मेरी सरकर का ये प्रया से कि भावी पिडियों को हजारों बोर्षों की हमारी विराशोत प्रयाणा देती है इसलिए पूरे देश में तीथोस्तोलों को आस्ता और अध्धाद्मों की केंद्रों को साजाया सोबारा जा रहा है माननिय सद्धस्योगन मेरी सरकर विकास के साथी विराशोत पर भी उतना ही गर्व करते हुए काम कर रही है विराशोत परकर्व का ये संकल्प आज अनुसुचित जाती, अनुसुचित जनजाती, वंचित बर्व और सर्वस हमार्व के गोर्व का प्रतिक बन रहा है मेरी सरकर ने भगवान बिर्शामुंडा के जनम दिवस को जनजाती व गोर्व दिवस के रूप में मनाने की शुरुआती है आप अगले बस भगवान बर्शामुंडा की एक सो पचासमी जनती के पूरे देश में धुम दाम से मनाया जाएगा देश रानी दुर्गावती की 500 जनती को भी व्यापक स्तर पर मना रहा है पिछले महिने ही देश ने रानी ओहिल्याबाई हलकोई की 300 जनती का साल भर चलने वाला मोहस्चब भी शुरू किया हिया इससे पहले सरकार गुरु नानक देव जी का 550 मा और गुरु गविंद सिंग जी का 535 मा प्रकासपरववी दुम दाम से मना चुके है एक भरोच चेस्ट भरोच के भाव से कासी तामिल संगमोम सोरस्टो तामिल संगमोम जैसी उस्षवों की परिपठी भी मेरी ही सरकार ने शुरूती है इन आयोजोनों से हमारी नहीं पीडियों को राष्टो निर्माण की प्रणा मिलती है और राष्टो पर गोर्व का भाब और और मोजबूत होता है मानिने सदस्योगन हमारी सफलताई हमारी साजी धरोफर है इसलिए उन्हें अपनाने में संकोच नहीं साभीमान होना चाहिए आज अनेक सेक्टस में भारत बहुत अच्छा प्रणाशन कर रहा है ये उपलब्धियां हमें हमारी प्रगोती और सफलताओं पर गर्व करने की अपार अबसर देती है जो भारत दिजिटाल पेमेंट्स के मामले में दुनिया में अच्छा प्रणाशन करता है तो हमें गर्व हना चाहिए जो भारत के बज्यानिक चंद्रजान को चंद्रमा के दखिनी धूर पर सफलता से उताते हैं तो हमें गर्व हना चाहिए जो भारोत दुनिया की सोब से तेज बड़ती एकोनोमी बनता है तो हमें गौर भना चाहिए जो भारोत इतना बड़ा चुनाओ भीजान बीनत बड़ी हिंशा और और अज़क्ता से पूरा कराए तो भी हमें गौर भना चाहिए आज पूरा विश्ण हमें मादार डेमोक्रासी के रूप में सवनमान देता है भारोत के लोगों ने हमें सालखतंत्रों के प्रति अपना पूरा विश्वास प्रकट किया है चुनाओ से जुड़े सोंस्थाओं पर पूरा भरोसा जाताया है सवस्त लखतंत्रों को बनाया रखने के लिए हमें इस विश्वास को सोहेज कर रखना है इसकी रख्या भी करना है हमें याद रखना होगा लखतंतिक सौंस्थाओं और चुनाओी प्रक्रिया पर लोगों के विश्वास को चोट्पहुंचाना उसी डाल को कटना जैसे हार कोशिस्क की सामुहिक अलोचना होना चाहिए हम सभी को ओदोर याधे जो बलट पेपर छीन लिया जाता था लूट लिया जाता था मोतदान प्रक्रिया को सुरुखित बनाने के लिए इभी एम को अपनाने का फेशला किया गया था किछले केई दोसों को में इभी एम में सुप्रीम कोट से लेकर जनता की अधालत तो खार को सोटी को पार किया है माननिय सदस्योगा मैं आप सभी सदस्यों से अपनी कूश और चिंताएं भी साजा करना चाहती हूँ मैं चाहूंगी कि आप सो भी इन विशोयों पर चिंतन मनन करके इन विशोयों पर थोस और सुकरात्म परिणाम देश को देए आज की संचार क्रांती के यूग है मैं बिघोटन करी तक्ते लक्तंत्रों को कौमजोर करने और समाज में धरार डालने की साजी सरच रहे हैं ये तक्ते देश के भीतर भी है और देश के बाहर भी संचालित हो रहे हैं इसके द्वारा आफ़ा फेलाने का जोनता को ब्रोम में डालने का मिस इन्फर्मेशन का सहारा लिया जा रहा है इस स्थिति को एसे ही बेर ओक टोक नहीं चलने दिया जा सकता है आज के समय में टेकनोलोजी हार दिन और उन्नोत हो रही है एसे में मानवता के बिरूत इनका गलत उपयोग बहुत घातक है भारत ने विश्व मंच पर भी इन चिन्ताओं को प्रोकट किया है और एक गलोबाल फ्रेमवर्क की वकालत की है हम सभी का दाइत है कि इन प्रभूर्ती को रोकती इस चुनती से निपटने के लिए नई राश्ते खोजे मानन ये सदस्यगण 21 सदी के इस तिसरे दोसक में आज गलोबाल ओडर एक नया सकल ले रहा है मेरी सरकर के प्रयासों से आज भारत विश्वबंधू के रूप में दुनिया को नाया भरसा दे रही है मानव केंद्रित आप्रोच रखने की वज़े से भारत आज किसी भी संकट के समय फार्ट, रेस्पंडर और गलोबाल साउथ की बुलोंद आवाज बना है कोरोना का महा संकट हो, भुकंप जेसी कोई त्रासोदी हो या फिर युद्धो की स्थितियां भारत भावनात मानवता को बचाने में आगे रहा है भारत को देखने का विश्व का नजरिया के से बदला है ए इताली में हुई जी सेबेन समित में भी हाम सोभी ने अनुभव किया है भारत ने अपनी जी ट्वेंटी अध्यकता के दोरान भी विश्व को अनेक मुद्धों पर एक जूट किया है भारत के अध्यकता के दोरान ही अफरीकान उनियोन को G20 का 27 सद्धोस बनाया गया है इससे अफरीका महादीब के साथ साथ पूरे गलोबाल साउट का भरोसा मोजबूत हुआ है नेवरूर्ट फास्ट पॉलिसी में चलते हुए भारत ने पूरोसी देशों के साथ आपने रिष्टों को मोजबूत किया है साथ पॉडोसी देशों के नेताओं का 9 जून को किंद्यो मौन्प्री परिष्ट के सपत ग्रहन समारों में भाग लेना मेडिश और करकी इस प्रातमिकताज दोस्ताते है भारत सबका साथ सबका विकास की भवना के साथ इंडो पेसिफिक छेत्रों के देश के साथ भी सोह जोग बढ़ा रही है पूर्भी एसिया हो या फिर मीडिल इस्ट और इउरोप मेडिश और का कॉनेक्टिविटी पर बहुल बॉल दे रही है भारत के बीजोन नहीं इंडिया मीडिलिस्ट इउरोप इकनोमिक करीडर को आकार देना सुरू किया है ये करीडर 21 सोदी के सोब से बड़ी गेम चेंजर में से में एक सिध्ध होगा माननिय सदस्चगन आने वाला कुछ महिने में भारत गणतंत्र के रूप में 55 वर्ष पूरी करने जा रहे है भारत का संबिधान विती दोसकों में हार चुनती हार कोशोटी पर खरा उतरा है जो संबिधान बन रहा था तो भी दुनिया में एसे तक्ते थे जो भारत के ओसफल होने की कामना कर रही थे देश में संबिधान लागू होने के बाद भी संबिधान पर अनेक बार हमले हुए है आज 27 जून है 25 जून 1925 को लागू हुआ अपातकाल संबिधान पर सिधे हमले का सोब से बड़ा और काला और ठाथ था तो अब पूरे देश में हाहाकार मस गया था लेकिन ऐसी ओ संबिधानिक तक्तों पर देश ने विजोई प्राप्त करके दिखाया क्यूंकि भारत के मूल में गणतंत्रों की परंपराये रही है मेरी सरकार भी भारत के संबिधान को सिर्फ राजकाज का मज़्धों भर नहीं बनती बलकि हमारा संबिधान जोन चेपगना का हिस्सा हो इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं इसी धेव के साथ मेरी सरकान ने 26 नुवेंबर को स्वंविधान दिवस के रूप में मनना शुरू किया है आप भारत के उस भूभाग हमारे जम्मु कस्मिर में भी स्वंविधान पूरी तरह लागू हो गया है जहां आर्टिकल 370 की वज़े से स्तीतियां कुछ और थी माननिय सद्दस्योगन राष्ट्र की उपलवधियों के निर्धारोन इस बात से होता है कि हम अपने डाइतों का निर्बहन कितनी निष्टा से कर रहे हैं अथारे लोक्सवाक में कई नई सद्दस्यों पहली बार संग्सद्यों पराणी का हिस्सा बने हैं पुराने सद्दस्यों भी नई उससा के साथ आये हैं आप सुभी जानते हैं कि आज का समोय हर प्रकार से भारत के लिए बहुत अनुकूल है आने बाले बर्षों में भारत की सरकर और संग्सद्यों का क्या नितियां बनाती हैं इस पर पूरा विश्ट की नजार हैं इस अनुकूल समोय का अधिक से अधिक लाब देश को मिले एदाईत्यों सरकर के साथ संग्सद्यों के हार सद्दस्यों का भी होना चाहिए जो नाया आत्मों विश्वास देश में आया है इससे हम विक्सित भारत बनाने के लिए नहीं गति प्राथ कर चुके हैं हामसोभी को यह हमिशाद ध्यान रखना है कि विक्सित भारत का निर्मान देश के हार नागरी की आकांख्या है संकल्क भी है इस संकल्की सिद्ध में अबरोद पैदा ना हो यह हामसोभी का दाइत है भी कर्तब्य भी है नीतियों का विरोद और संक्सोदियों कामकज का विरोद दो भिन्यवाते हैं जोब संग्षवत सुचारू रूप से चलती है जोब इहां सवस्त चर्चा परिचर्चा होती है जोब दुरगवी निर्नोई होते हैं तो लोगों का विश्वा सिर्फ सरकरी नहीं पूरी बेवस्ता पर बनता है इसलिए मुझे भरस है कि संग्षवत के पल पल का स्वदुबोजग होगा जनहीत को प्राक्तमिक्ता मिलेगा माननिया संदस्यगन हमारे बेदों में हमारे रूशियों ने हमें कुछ नीति बानी दिये हैं जैसे कि स्वमान मंत्र हो समीती ही स्वमानी की प्रेरणा दी है और थाथ हम एक स्वमान विजार और लोक्ष्यों लेकार एक साथ काम करें यही इस संस्वत की मूल भावना है इसलिए जो भारत पिसरी नंबर की एकनोमी बनेगा तो डेश की इस सफलता में आपकी भी सोहभागीता होगी हम जो दो हजार सोताइस में आजादी की सोतब्दी का उस्वत विक्षित भारत के रूप में मनाएंगे तो इस पिड़ी को भी स्रेयों मिलेगा आज हमारे जुबा में जो सामुर्थ है आज हमारे स्वंकुल्मे में जो निष्ठा है हमारे जो असंभव सी लगनीवली उपलोब्धियां है यह इस बात का प्रमाण है कि आने वाला दोर भारत का दोर है ये सदी भारत की सदी है और इसका प्रभाप आने बली एक हज़ार बोर्श तोक रहे गाए आईए हम सो मिलकर पुर्णों पर्टबनिष्टा के साथ राष्टियों संकुल्पों की सिध्धी में जुट जाएं विक्षित भारत बनाए आप सुभी को मेरा बहुत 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 सुपकमनाए धन्यवाद जय हींद जय भारत